नमस्कार दोस्तों, मैं कंचन। आप सुन रहे हैं TNN Radio. प्रस्तुत है आज के मुख्य समाचार। आइए जानते हैं सबसे पहले सुर्खियाँ। राहुल गांधी ने विदेश नीति पर सरकार को घेरा, वीडियो जारी कर पूछे कई सवाल। राहुल गांधी के सवालों पर विदेश मंत्री जयशंकर प्रसाद का जवाब। लेह पहुँचे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, कहा एक इंच जमीन नहीं छोड़ेंगे। वेस्टइंडीज के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में बेन स्टोक्स ने जड़ा दोहरा शतक। आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार की विदेश तथा आर्थिक नीतियों को बेहद कमजोर बताया है। उन्होंने कहा कि इस सरकार के प्रति जनता का विश्वास डगमगाया है, जिसे देखते हुए चीन को लगा कि यही अनुकूल समय है और इसका फायदा उठाकर उन्होंने हमारी सीमाओं में घुसपैठ करने का दुस्साहस किया। राहुल गांधी ने शुक्रवार को जारी एक वीडियो में कहा कि किसी भी देश की रक्षा के लिए एक बिंदु पर नहीं टिकी होती है, बल्कि ये कार्य कई शक्तियों का संगम होता है, जिसमें प्रत्येक विदेश तथा आर्थिक नीति और जनता की सरकार के प्रति विश्वास जैसे तत्व शामिल हैं। लेकिन पिछले छह साल के दौरान भारत इन सब बिंदुओं पर परेशान और अस्त व्यस्त रहा है। दुनिया के कई देशों के साथ हमारे संबंध बहुत अच्छे थे, अमेरिका के साथ हमारी रणनीति साझेदारी थी। कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने शुक्रवार को ट्वीट कर मोदी सरकार के विदेश नीति पर सवाल उठाए थे। उन्होंने एक वीडियो भी जारी किया था। राहुल गांधी के इन सवालों का जवाब दिया है खुद विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। उन्होंने राहुल गांधी को पॉइंट टू पॉइंट पूरी विदेश नीति समझाई है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ट्वीट में कहा है कि अमेरिका, रूस, जापान जैसे देशों के साथ भारत के रिश्ते मजबूत हैं। इन देशों के साथ लगातार समिट और इनफॉर्मल मीटिंग्स होती रहती हैं। उन्होंने लिखा कि अफगानिस्तान में परियोजनाएं पूरी हुई हैं, प्रशिक्षण बढ़ाया गया है। भूटान और अब भारत में एक मजबूत सुरक्षा और विकास का भागीदारी पाता है। अब 2013 के विपरीत वे अपनी रसोई गैस के बारे में चिंता नहीं करते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने शुक्रवार को कहा कि भारत कोई कमजोर देश नहीं है और दुनिया की कई कोई भी ताकत उसकी एक इंच जमीन नहीं ले सकता। उन्होंने चीन के साथ सीमा पर चल रहे गतिरोध के मद्देनजर सुरक्षा हालात का जायजा लेने के लिए लद्दाख का दौरा करते हुए ये बात कही। लुकुंग में सेना और आईटीबीपी के जवानों को संबोधित करते हुए सिंह ने कहा कि पूर्वी लद्दाख में गतिरोध को हल करने के लिए बातचीत चल रही है, लेकिन मैं इसकी गारंटी नहीं दे सकता। इससे किस हद तक समाधान निकलेगा। मैनचेस्टर के मैदान पर इंग्लैंड के लिए एक बार फिर से बेन स्टोक्स अपना जलवा बिखेर रहे हैं। विंडीज के खिलाफ दूसरे टेस्ट की पहली पारी में उन्होंने अपने टेस्ट कैरियर का दसवां शतक लगाया। स्टोक जब क्रीज पर आए थे तब इंग्लैंड के इक्यासी रन पर तीन विकेट गिर चुके थे, लेकिन स्टोक ने ओपनर सिबिल के साथ मिलजुल कर धीरे धीरे अपनी पारी को संवारा और शतक तक पहुंच गए। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलेंगे आपसे TNN Radio में। तब तक के लिए दीजिए अनुमति अपनी दोस्त कंचन को। नमस्कार।